न केवल चेहरे के हिसाब से बल्कि कपड़े के हिसाब से चुनने बिंदी। बिंदी लगाने का प्रचलन काफी पहले से चलता आ रहा है, लेकिन आज के समय की बात करें तब लड़कियाँ इसे शौक से लगाती हैं, क्योंकि यह सच है कि इससे एक अलग तरह का लुक निखर कर सामने आता है। पहले महिलाएँ इसे सिर्फ ट्रेडिशनल ड्रेस पर लगाती थीं, लेकिन अब लड़कियाँ इसे ड्रेस से लेकर जींस तक पर आसानी से लगाती हैं। इतना ही नहीं, अब के समय में लोग अपने चेहरे के हिसाब से बिंदी का सिलेक्शन नहीं करते हैं, बल्कि अपने ड्रेस के हिसाब से करते हैं। ऐसे में आज हम आपको बिंदी लगाने के कुछ ऐसे ही डिजाइन के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे आप भी कैरी कर सकती हैं, जो निम्न है। ड्रेस के ऊपर बिंदी। आजकल की लड़कियाँ खुद को भीड़ में सबसे अलग दिखाने के लिए अपना एक अलग ही फैशन बना लेती हैं और उसे फॉलो भी करती हैं। अब आप इन्हें ही ले लें। यह स्प्लिट्सविला की एक कंटेंटेस्ट थी जो अपने हर ड्रेस के ऊपर बिंदी लगाती थीं, जिसके कारण यह भीड़ में सबसे अलग दिखती थीं। साड़ी के ऊपर बिंदी, जैसा कि हमने पहले भी कहा है कि बिंदी महिलाएँ पहले भी लगाती थीं, लेकिन आज जिस तरीके से इन्होंने बिंदी को कैरी किया है वे वाकई खूबसूरत है। ग्लैमरस लुक के लिए अब आप खुद देख लें कि बिंदी किस तरीके से की खूबसूरती में चार चाँद लगा दिया है। इनकी बिंदी को देखकर बस यही कहा जा सकता है कि इसके बिना सारा मेकअप बेकार है। सलवार कमीज के ऊपर अगर आपको सिंपल एंड शोवर दिखना है तब आप सोनम कपूर के इस लुक को फॉलो कर सकती हैं, क्योंकि इसमें यह काफी अच्छी दिख रही हैं। जींस के ऊपर बिंदी का क्रेज इतना ज्यादा बढ़ गया है कि साड़ी कुर्ते के अलावा अब लड़कियाँ इसे जींस के ऊपर भी पहनती हैं। वैम्प लुक बिंदी को कब और कैसे कैरी करना है यह टीवी वालों को खूब पता होता है, क्योंकि इसके जरिए जहां आप अच्छी दिखती हैं वहीं दूसरी तरफ आप वैम्प जैसा भी दिख सकती हैं। हालाँकि आजकल गोल और कलरफुल बिंदी का काफी ट्रेंड है, क्योंकि महिलाएँ डिजाइनर बिंदी के अलावा प्लेन कलरफुल बिंदी को ज्यादा पसंद कर रही हैं।